Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज हम Quadratic Polynomial को फैक्टराइज करना सीखेंगे, लेकिन फैक्टराइज सीखने से पहले ये समझते हैं कि फैक्टराइज होता क्या है। देखिए, आप जैसे हम इंटीजर्स की बात करते हैं तो 10 को आप 2 मल्टीप्लाई 5 लिख सकते हैं। अब देखिए, इसका मतलब ये 10 जो है 2 से डिवाइड होता है, 10 5 से भी डिवाइड होता है। इसका मतलब क्या हुआ, 2 10 का फैक्टर है, 5 भी 10 का फैक्टर है। तो 10 को हमने फैक्टर्स की प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख दिया, जिसको हम फैक्टराइजेशन बोलते हैं। जैसे कि इसी तरह से मान लीजिए हम बात करें 12 की। देखो 12 को मैं 3 मल्टीप्लाई 4 लिख सकता हूं, तो ये फैक्टराइजेशन है। ये क्या है, फैक्टराइजेशन है। 10 12 को अगर मैंने 3 मल्टीप्लाई 4 लिख दिया, क्योंकि 3 12 का फैक्टर है, 4 भी 12 का फैक्टर है। फैक्टर होने का मतलब, फैक्टर होने का मतलब ये जो 12 है 3 से भी डिवाइड होता है, 4 से भी डिवाइड होता है। तो मतलब फैक्टर्स की प्रोडक्ट के फॉर्म में किसी नंबर को लिखना ही फैक्टराइजेशन है। और यहां पर भी ऐसा ही कुछ होगा। और एक बात और देख लीजिए, अगर मैं इस 4 की जगह पर 2 मल्टीप्लाई 2 लिख दूं तो 2 और 3 दोनों प्राइम नंबर्स हैं, तो बस इसको प्राइम फैक्टराइजेशन बोल देते हैं, लेकिन है तो फैक्टराइजेशन ही। तो फैक्टराइजेशन क्या होता है, splitting a number into product of two numbers provided those two numbers are the factor of the given number. ये जो दोनों नंबर हैं वो दोनों गिवन नंबर के क्या होने चाहिए, फैक्टर होने चाहिए। तो अब यहाँ पर भी इसको किसी प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखेंगे और जिनकी प्रोडक्ट होगी वो इसके फैक्टर्स होंगे, यानी कि उनके साथ ये प्रॉपर डिविजिबल होता होगा, रिमाइंडर जीरो आता होगा। तो अब स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से इसको करेंगे। एक बात ध्यान रखिए, ये जो Quadratic Polynomial है इसकी डिग्री 2 है। डिग्री 2 है ना, तो दो फैक्टर्स होंगे। जैसे यहाँ पर दो फैक्टर्स है ना, तो यहाँ पर दो फैक्टर्स होंगे और वो फैक्टर्स दो ब्रैकेट्स की फॉर्म में होंगे। इसको हमें दो ब्रैकेट्स की प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखना है। कैसे लिखना है, अब वो तरीका ध्यान से समझिएगा। ये जो मैं P और S लिख रहा हूँ ये बिल्कुल रफ वर्क है, ये किसी भी स्टूडेंट ने एग्जाम में लिख के दिखाने की ज़रूरत नहीं है। P का मतलब प्रोडक्ट, S का मतलब सम। प्रोडक्ट के आगे आपने क्या लिखना है, फर्स्ट और लास्ट कांस्टेंट टर्म्स। जैसे फर्स्ट कोएफिशिएंट एक्स स्क्वायर का क्या है, 12, और ये कांस्टेंट वैल्यू वन, इनको मल्टीप्लाई कर देना है फर्स्ट और लास्ट वाले कांस्टेंट्स को। याद भी रहेगा क्योंकि p का मतलब प्रोडक्ट। S के आगे आपने लिखना है x का कोफिशिएंट माइनस सेवन। कुल मिलाकर ये एक रफ एक्टिविटी है। आपको क्या करना है, we need to decide two integers, we need to identify two integers जिनकी प्रोडक्ट करें तो ट्वेल्व आए और उन्हें ऐड करें तो माइनस सेवन आए। तो ऐसे कौन से दो इंटीजर्स हो सकते हैं? ये देखो, अगर माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करें माइनस फोर से तो ट्वेल्व बनेगा, और माइनस थ्री में अगर माइनस फोर ऐड कर दें, ये प्लस माइनस माइनस होगा ना, तो ये बन जाएगा। कुल मिला के मेरे दो इंटीजर्स हैं, एक माइनस थ्री और एक माइनस फोर। तो अब हमें मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है। जो मेथड हम पढ़ने वाले हैं फैक्टराइज का, इसे बोलते हैं मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड। ये मिडिल टर्म है, इसको स्प्लिट करेंगे। और ये जो इतना कुछ हमने किया, ये मिडिल टर्म को स्प्लिट करने के लिए किया। कैसे स्प्लिट करेंगे? ये जो हमने बनाया ना माइनस थ्री माइनस फोर, ये काम आएगा क्योंकि minus three minus four minus seven होता है। तो हमने इसको ये लिख देना है। ये देखो, माइनस सेवन एक्स की जगह पर minus three x minus four x, क्योंकि minus three x minus four x क्या होता है, माइनस सेवन एक्स। अब आपने क्या करना है, पहली दो टर्म्स में से कॉमन क्या आता है वो देखना है। ये देखो ट्वेल्व और थ्री दोनों थ्री पे डिवाइड होते हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स है, एक एक्स कॉमन। अब देखते हैं क्या बनता है। Three time four is twelve, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, एक एक्स तो पहले ही बाहर आ चुका है, एक रह गया वो अंदर लिख लीजिए, और ये थ्री एक्स तो ऑलरेडी बाहर है तो इसकी जगह पर वन। तो मेरे पास पहली दो टर्म्स को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, three x into four x minus one. आगे वाली दो टर्म्स में से क्या कॉमन निकालें, खास बात क्या है, आगे वाली टर्म्स में से हम जो भी कॉमन निकालेंगे उसके बाद जो ब्रैकेट बनेगी वो सेम बननी चाहिए। यहाँ पर माइनस वन कॉमन निकालेंगे तो बनेगा फोर एक्स माइनस वन। ये खास बात है, ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट दोनों सेम होनी चाहिए। आप करके देख सकते हो, माइनस वन को फोर एक्स से मल्टीप्लाई करोगे minus four x, minus one को माइनस वन से करोगे प्लस वन, तो फाइनली क्या बनता है थ्री एक्स माइनस वन। क्या करना है आपको, ये टर्म और ये टर्म इनको इकट्ठा कर देना एक ब्रैकेट में, फिर फोर एक्स माइनस वन।
ये होगी फैक्टराइजेशन। डिग्री टू थी तो दो फैक्टर्स बनेंगे। अब आप सोच के देखो, ये उल्टे स्टेप्स तो आप ऑलरेडी करते रहे हैं, जस्ट मल्टीप्लिकेशन ऑफ बाइनोमियल्स। पहले थ्री एक्स के साथ ये वाली पूरी ब्रैकेट लिखना, माइनस वन के साथ ये पूरी ब्रैकेट लिखना, बिल्कुल ईजी है, उल्टे स्टेप्स ही किए हैं हमने। अब सेम ये देखो, ये सेकंड पार्ट ट्राई करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। सेकंड पार्ट है three x square minus x minus four. अब इसमें देखो प्रोडक्ट करके क्या आना चाहिए, फर्स्ट टर्म है थ्री, लास्ट वाली है माइनस फोर, यानी कि three multiply minus four minus twelve होता है। और सम करके क्या आना चाहिए, जो x का कोफिशिएंट है और वो कितना है, माइनस वन। तो आपको ऐसे दो नंबर ढूंढने हैं जिनको मल्टीप्लाई करें तो माइनस ट्वेल्व आए, ऐड करें तो माइनस वन आए। ये तो ऑलरेडी बना पड़ा है, ये देखो थ्री और माइनस फोर को मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस ट्वेल्व आता है, थ्री और माइनस फोर को अगर आप ऐड करते हैं तो देख लो प्लस माइनस माइनस किया, three minus four minus one ही आता है। तो स्प्लिटिंग तो ईजी है, three x square plus three x minus four x minus four, इन दोनों में से थ्री एक्स कॉमन। अब फर्स्ट टर्म में से तो सिर्फ एक एक्स बच गया लिखने वाला, यहाँ पर वन, और इन दोनों में देखो मैंने आपको पहले ही कहा कि ब्रैकेट तो सेम बनेगी, तो आप पहले भी लिख लो। अगर आपकी सेम ब्रैकेट नहीं बनती मतलब आप कुछ गलती कर रहे हो। एक्स प्लस वन मैंने पहले लिख लिया, फिर ऊपर देखा कि ये तो माइनस फोर एक्स है, तो माइनस फोर यहाँ लिख दिया। अब करके देखोगे minus four into x minus four x minus four into one minus four. Last step, इस थ्री एक्स के साथ ये माइनस फोर लिखना है, साथ में ये ब्रैकेट एक्स प्लस वन। तो ये हो गई फैक्टराइजेशन। तो इस तरह से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड है जिसमें मिडिल टर्म को स्प्लिट करने का ये रूल हमने पढ़ा। ये रूल अच्छे से याद रखना है। फैक्टराइजेशन क्या होता है ये भी हमने पढ़ा। I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much.